नमस्कार साथियों, सचिन वाझे मुंबई पुलिस के अधिकारी, अब उनका नया बयान ये आया है कि महाराष्ट्र के जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं अनिल परब, उन्होंने भी वसूली के लिए दबाव बनाया, उन्होंने भी वसूली का टारगेट दिया, उन्होंने ठेकेदारों से 100 करोड़ 50 करोड़ वसूलने का उनका एक ऐसा प्लान था जो उन्होंने सचिन वाझे को बार बार कहा। ये बातें सचिन वाझे ने खुद कबूला है और सचिन वाझे इस बात को लेकर के एक बड़ा ही बड़ा खुलासा किया है। सचिन वाझे ने दावा किया है कि अनिल देशमुख, जो महाराष्ट्र के गृह मंत्री थे, ने उसे अक्टूबर 2020 में सह्याद्री गेस्ट हाउस में बुलाया और मुंबई में 1650 बार और इस तरह से उगाही करने को कहा। हालांकि वाझे ने यह कहा कि उन्होंने ऐसा करने से मना कर दिया था। वाझे ने लेटर में कहा है कि अनिल देशमुख ने एक बार फिर जनवरी 2021 में बुलाया और ऐसा करने के लिए कहा। उनकी यह मुलाकात देशमुख के जो आधिकारिक बंगला है वहाँ पे हुई और इस दौरान मंत्री के पीए कुंदन भी वहाँ मौजूद थे। वाझे के मुताबिक देशमुख ने हर बार, हर मीटिंग में हर बार और इस तरह से तीन साढ़े तीन लाख रुपए वसूलने को कहा था। सचिन वाझे ने यह भी दावा किया कि महाराष्ट्र के जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं अनिल परब, उन्होंने भी उगाही करने के लिए कहा था। अनिल परब ने जुलाई अगस्त 2020 में मुलाकात की थी। अनिल परब और सचिन वाझे की मुलाकात हुई थी। उसमें Saifi Burhani upliftment trust SBUT से 50 करोड़ वसूलने को कहा था, जिसके खिलाफ जांच चल रही थी। वाझे ने यह भी कहा कि जुलाई अगस्त 2020 में मंत्री जी ने, अनिल परब ने मुझे आधिकारिक बंगले पर बुलाया। बैठक में परब ने मुझे शिकायत शिकायत में शुरुआती जांच देखने और ट्रस्टी से तोलमोल करने को कहा। उन्होंने मुझे जांच बंद कराने के नाम पर 50 करोड़ लाने के कहा। मैंने इसमें असमर्थता जताई क्योंकि एसबीयूटी में मैं किसी को नहीं जानता था और जांच पे मेरा कोई नियंत्रण नहीं था। लेटर में आगे ने जो एनआईए को लेटर दिया उसमें सचिन वाझे ने आगे लिखा है कि अनिल परब ने एक बार फिर मुझे 2021 में बुलाया और बीएमसी के कुछ ठेकेदारों के खिलाफ जांच और प्रत्येक से दो दो करोड़ रुपए वसूलने को कहा। वाझे ने लिखा, उन्होंने मुझे ऐसा 50 ठेकेदारों से कम से कम दो करोड़ रुपए लाने को कहा। वाझे ने यह भी कहा कि अनिल देशमुख और अनिल परब से उगाही को लेकर के मिले आदेश के बारे में पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह को सूचित किया था।
परमबीर सिंह ने उन्हें इन मांगों को नहीं मानने को कहा था। अभी ऐसे ऐसे जो लेन देन का मामला है जिससे कि कहीं ना कहीं इस देश की सरकार और इस देश की जनता त्रस्त है और महाराष्ट्र में जो वसूली का जो आलम चल रहा है, इससे तो ये लगता है कि ऐसे सरकार को रहने का कोई हक नहीं है और इस सरकार को तुरंत ही इस्तीफा देना चाहिए। जय हिंद।